श्राइस्ता परवीन और गुद्डू मुस्लिम ये दो कोर्ट जिनकी लोकेशन डिकोर्ट कर पाना यूपी एस्टिफ के लिए टेड़ी खीर साबित हो रहा है दोनों के पीछे पुलिस और जाच एजनसिया हाथ धोकर पड़ी हैं लेकिन दोनों पुलिस को छकाने में कोई कोर कसर नहीं जोड़ रहे हैं ऐसे में अब सवाल ये उट रहे हैं कि शाइस्ता और गुद्डू को पकड़ना मुश्किल हो गया है दोनों कहीं यूपी में कोई बड़ी साजिश रचने तो नहीं जा रहे है दोनों ने ना तो सरिंडर किया ना अरेश्ट हुए क्या यूपी में कुछ बड़ा करने वाले हैं बंबाद और उसकी साथी 13 अपरेल को असद का एंकाउंटर फिर 15 अपरेल को माफिया भाईयों का खतल ये माना गया कि एक बेगम अपने शोहर के जनाजे में तो जरूर पहुँचेगी भले इसकी सजा गिरफतारी हो लेकिन उसने आखरी बार भी अपने शोहर का दीदार नहीं किया ऐसे में अब कयास ये लगाये जा रहे हैं कि अतीक की बीबी शायस्ता शोहर के सामराज को अपने नाम कराने में जुटी हुई है या फिर दूसरी गुंजाई शेवी है कि घाय शेवनी कहीं कोई बड़ा हमला तो नहीं करने वाली आज की तारीख में ये लेडी डॉन यूपी की सबसे चर्चित और वॉंटेड लेडी बन गई है पचास हजार की इनामी शायस्ता तो पंजाब के भगवड़े अमरित पाल से भी जादा शातिन निकली अमरित पाल को तो पंजाब पुलिस खोज लाई है लेकिन शायस्ता तक पहुचने में यूपी पुलिस के पसीने छूट रहे हैं माना जा रहा है कि शायस्ता परवीन माफिय अतीक एहमत का सामराज्य समालने की कोशिश में जुट गई है जो अतीक ने अपने अपरादी करण से पैदा किया था यूपी एस्टिएफ के नुसार शायस्ता उन समपत्यों को अपने खबजे में ले रही है जिन पर अभी तक अतीक का नाम दर्जु था शायस्ता फरारी के बावजूद चाटेड अकाउंटन के समपर्क में है यूपी पुलिस ऐसे सीए की तलाश कर रही है जो अतीक और अश्रफ के काला धन का बिवरण रखते थे अब यही सीए शायस्ता की मदद कर रहे है शायस्ता अतीक के काले सामराज्य की पूरी डिटेल मंगवा रही है स्टिएफ को ये इंपुट हाथ लगा है कि शायस्ता दिल्ली, मुंबई, यूपी, सहिद कई जगहों पर संपत्य अपने नाम करवा रही है इस काम को करने में शायस्ता अकेली नहीं है कई बेनामी संपत्यों को हासिल करने में सीए समेथ उसके कई जानकार लोग उसकी मदद कर रहे है पुलिस को शायस्ता परवीन के प्रयागराज में छिपे होने की आशंका है पिछले दिनों उसकी लोकेशन प्रयागराज और कौशाम भी बॉर्डर पर मिली थी जिसके बाद इस लाके के कई गाउं में छापे मारी की गई थी लेकिन शायस्ता को पकड़ने में पुलिस अभी तक नाकाम ही रही है शायस्ता हर बार चकबा देने में खाम्याब हो जाती है तो फिलहाल इस रेपार्ट में बस इतना ही